मद्द प्रशासन पूरी तरह निरंगुष हो चुका है इसके नमूने एक से बढ़कर एक इन दिनों धर्म नगरी में खुलेयाम दिखाई पड़ रहे हैं कुछ दिनों पहले स्केम ने गुंड़ाई करी और जब उनकी गुंड़ाई का संतुना जवाद दिया तो अब नगर पंचायत के कर्मी सिधे दोर पर गुंड़ाई पर उतर आए हैं आज तो बहर बाद परिक्वा मार पर नगर पंचायत के कर्मी प्रभाद कुमार ने तो गुंड़ाई करी उसे देखकर गरीबों की आत्मा काप गई कोरोना काल में पिछले आठ महिने से लोग दाने दाने के लिए मोताज थे तब पूर सीमों ने यहां पर बहुत मानावता के काले किये थे उनके चक्कर में यह प्रभाद कुमार बहुत धबे कुछले और सेमे रहते थे लेकिन उनके टांस्पर होने के बाद अब यह पूरी तरह से कुंड़ाई में उतर आए है मकानों में जाकर सीधे लोगों से कुंड़ाई कर रहे हैं गरीबों के ठेलों पर जाकर सीधे उनका चालान बना रहे हैं उनसे चालान के अत्रित सुल्ग भी वसूल कर रहे हैं कई दुकंदारों ने पताया कि वे चालान करते समय गाली गलोच का भी इस्तेमाल खुले आम कर रहे हैं आज परिक्मामार पर लगबक चार घंडे प्रभाद कुमार ने चेकिंग के नाम पर अत्रिक्माल साफ कराने के नाम पर खुले आम लोगों के साथ बस्तलुकी करी गुंड़ई करी और बत्तमीजी करी यह वैसे इनके दुआरा किये जाने वाला कोई पहला मामला नहीं है इसके पहले भी यह लगादार लोगों के साथ बत्तमीजी करते रहे हैं लोगों को बार बार देखकर बत्चमीजी करना इनकी आदत बन चुकी है जब एक प्रमुग संत के सिस्जों ने उनको ऐसा करने से रोका तो इन्हों ने उनके साथ भी बत्चमीजी करी और यहां तक कह दिया कि हम तुम्हें तुम्हारे सत गुरू को भी नहीं बखसेंगे फल वाले ठेले वाले यहां तक की परिक्पा मार पर बेजुमान बंदरों को फल सब्जी और पूरी खिलाने वालों को भी इन्होंने नहीं बखसा लगबक सभी का चालान खुले आम गाटा और कहा कि अगनी वाल से बंदरों को खिलाने की कोई जरूरत नहीं है चाहे वो भूगे मर जाएं चाहे वो जिंदा रहें अधवा ना रहें दुकंदार इनके हाथ पैर जोलते रहे मगर यह नहीं बसीजे और लगातार लोगों को गाली गलोच कर यह बताते रहें कि वह नगर पंचायत के बहुत बड़े करमचारी हैं अब करमचारी से बढ़कर हुआ अधिकारी बन चुके हैं इस तरह से उन्होंने अपने करमचारीों को साथ घूम घूम कर नगर पंचायत का इलाका वदा कर मद्द परदेश के छेत्र में गरीबों के साथ खुली गुन लई गरी इस दोरान उन्होंने भीकारीों को भी नहीं वक्सा कुछ लोगों ने जानका रिद्धी है कि उन्होंने कई भीकारीों को गाली गलोज भी की है